तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे channel Gtechprohindi में। ये है oppoencobuds, एक ऐसा T W S, allrounder T W S जो मतलब हर एक फीचर के साथ आ जाता है इन ए बजट, और ये बहुत ही अच्छा साउंड एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड कर देता है। तो आज से लेके दो महीने पहले मैं इसको बाय किया था फ्लिपकार्ट से, और एक्चुअली मैं शॉपसी से बाय किया था, तो मेरे को थोड़ा सा डिस्काउंट में ये मिल गया था, तो मेरे को लगभग बारह सौ तेरह सौ रुपये का ये पड़ा था। तो ये चीज़ अब भी जो है सत्रह सौ में सेल हो रहा है, कभी-कभी अठारह सौ में सेल हो रहा है। तो अभी के हिसाब से दो महीने के बाद इसका परफॉर्मेंस कैसा है और दो महीने के बाद इसको आपको बाय करना चाहिए या नहीं, आज इस वीडियो में हम लोग इसका फुल डिस्कशन करेंगे कि इसको लॉन्ग टर्म के बाद दो महीने के बाद अभी जो प्राइस है उसके हिसाब से आपको बाय करना चाहिए या नहीं। तो डायरेक्टली बिल्ड एंड डिज़ाइन से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसका बिल्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मेरे यूजेस पे दो तीन महीने के यूजेस पे मैंने इसको छः सात बार ड्रॉप कर चुका हूँ और अभी तक जैसा का जैसा था वैसा का वैसा ही है। इसमें स्क्रैचेस बहुत ही ज़्यादा कम आए हैं। और अगर डिज़ाइन लैंग्वेज के बारे में बात करूँ तो डिज़ाइन इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ग्लॉसी फिनिश के साथ आपको मिल जाता है और एक ओवल शेप का चार्जिंग केस आपको मिल जाता है। और स्पेशल चीज़ इसमें यह है कि आपको जो दो ईयरबड्स मिलते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छे फिटिंग वाले ईयरबड्स है, ठीक है। और मतलब ये आपके कान में ऐसा फिट हो जाएगा कि आप अगर रनिंग कर रहे हैं, बहुत ज़ोर से रनिंग वगैरह कर रहे हैं, तो तब भी ये चीज़ जो है ड्रॉप नहीं होगा। हालांकि मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसका ब्लू कलर जो है बाई कीजिए, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है। तो नेक्स्ट चीज़ जो है साउंड एंड ऑडियो क्वालिटी या फिर माइक्रोफोन क्वालिटी पे जाते हैं। देन साउंड में इसका जो है एट एम एम का छोटा ड्राइवर दिया गया है, डॉल्बी एटमॉस जो है सपोर्टेड है इसमें, और जो है डबल ए सी कॉडेक भी दिया गया है इसमें। तो साउंड में इसका बहुत सारा चीज़ ऐसा है कि मतलब बहुत ही कम टी डब्ल्यू एस में देखने को मिल जाता है, जैसे कि डॉल्बी एटमॉस बहुत ही कम टी डब्ल्यू एस में इस प्राइस रेंज में तो कोई भी साइज से टी डब्ल्यू एस नहीं आता है जो कि डॉल्बी एटमॉस को प्रोवाइड कर देता है। और इसमें डबल ए सी कॉडेक भी दिया गया है। हालांकि डीजो के कुछ गोपर्ड्स, गोपर्ड्स के सीरीज़ के कुछ बर्ड्स है, ईयरबड्स है, उसमें तो टोटली डबल ए सी कॉडेक भी नहीं आता है। तीन चार हज़ार के भी बर्ड्स है उनके, तो उसमें भी नहीं आता है, ठीक है। लेकिन इसमें डबल ए सी कॉडेक दिया गया है जो कि अच्छी बात है। और directly sound quality, overall sound quality के बारे में बात करूँ तो लो, इसका वॉइस थोड़ा सा ज़्यादा लो है, मतलब साउंड थोड़ा सा लो है, तो आपको हाई साउंड में सुनना है, ठीक है। सेवेंटी से एटी तक आप अगर सुनेंगे तो आपको अच्छा साउंड जो है, साउंड इफेक्ट वगैरह मिलेगा। बेस थोड़ा सा लो है, ठीक है, क्योंकि एट एम एम वाला ड्राइवर है, बेस थोड़ा सा लो है, लेकिन वोकल्स बहुत ही ज़्यादा क्लियर है।
ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसमें मेरे को लगता है कि आप अगर लो साउंड में सुनेंगे तो मतलब वोकल्स जो है बेस के नीचे दब जाएगा और आपको मतलब म्यूज़िक का इफेक्ट इतना ज़्यादा अच्छा नहीं आएगा। लेकिन आप, आप अगर सा-, साठ से लेके सत्तर वॉल्यूम तक या फिर सात, सत्तर से लेके अस्सी वॉल्यूम तक जो है सुनते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। तो साउंड इसका अच्छा है, इस प्राइस रेंज में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और डॉल्बी एटमॉस का जो इफेक्ट रहता है तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा साउंड क्वालिटी जो है इस प्राइस रेंज में मिल जाएगा। लेकिन वॉइस थोड़ा सा मतलब साउंड थोड़ा सा लो है। हालांकि अगर इसमें टेन एम एम का ड्राइवर दिया जाता तो देन बहुत ही अच्छा आपको बेस और जो है हाई, हाई वॉल्यूम आपको मिल जाता है फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट वॉल्यूम पे भी। तो अभी डायरेक्टली अगर हम कॉल क्वालिटी और जो है माइक्रोफोन क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि कोई टी डब्ल्यू एस जो दो हज़ार के नीचे आ जाता है तो उसमें जो है अच्छा कॉल क्वालिटी नहीं मिल पाता है। तो अगर आप कॉल्स के लिए डेडिकेटेड कॉल्स के लिए जो है मतलब करना चाहते हैं वगैरह, आप एक अच्छा सा नेक बैंड या फिर वायर्ड ईयरफोन लीजिए, क्योंकि कोई नहीं बताता कि टी डब्ल्यू एस कॉल्स के लिए नहीं बने होते हैं। टी डब्ल्यू एस में कॉल्स वगैरह के इशू होते हैं। अगर आप जो है नॉइजी एरिया पे यूज़ कर रहे हो टी डब्ल्यू एस वगैरह तो सामने वाले को बहुत ही कम जो है वॉल मतलब साउंड आपका जाएगा, ठीक है। अगर इंडोर्स में यूज़ कर रहे हो देन इट इज़ ओके, लेकिन बहुत ही कम लोग जो है आपको सजेस्ट करते हैं टी डब्ल्यू एस जो है कॉल्स के लिए, ठीक है। तो यही रीज़न है, आप खुद बाई कीजिए, खुद यूज़ करके देखिए नॉइजी एरिया में, तो सामने वाला वही बोलेगा कि आपका आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है। तो अभी directly touch quality and connectivity पे जाते हैं तो इसमें ब्लूटूथ 5.2 प्लस मिल जाता है आपको। तो कनेक्टिविटी में आपको एज सच कुछ इशू नहीं होगा। आप मतलब चार्जिंग केस का लिड खोलते ही, हिंज खोलते ही बहुत ही जल्दी जो है फास्ट विद इन फाइव सेकेंड, ज़्यादा से ज़्यादा फाइव सेकेंड चलेगा और minimum one to two seconds लेगा, ठीक है। बहुत ही फास्ट इसका पेयरिंग है। एज सच कुछ दिक्कत मेरे को मेरे यूजेस पे जो है टू मंथ्स के यूजेस पे मेरे को कुछ पेयरिंग के हिसाब से कुछ दिक्कत नहीं आया है। टच क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो टच क्वालिटी इसका मैं एक्सीलेंट बोल सकता हूँ। इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट टच क्वालिटी इसका ही है। बहुत ही ज़्यादा टच सेंसिटिव है। हालांकि आप जब मतलब ईयरफोन एडजस्ट कर रहे होगे कान में तो कभी-कभी टच हो जाता है, लेकिन इसका मतलब ऐसा है कि आप मतलब बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट टच अगर करोगे, सिंगल सॉफ्ट टच करते हो या फिर डबल सॉफ्ट टच करते हो, देन फिर भी ये जो है आपके टच को रिकॉग्नाइज कर लेता है, ठीक है। और वेयरएज कुछ अदर टी डब्ल्यू एस है जो मतलब आपको बहुत ही ज़्यादा जो है टैप करना पड़ता है, लेकिन इसमें टैप भी नहीं करना पड़ता है, सिर्फ आप टच करो आपका काम हो जाएगा। तो अभी डायरेक्टली बैटरी एंड चार्जिंग के बारे में बात करते हैं। तो जैसे कि कंपनी क्लेम करती है कि आपको 24 घंटा विथ चार्जिंग केस मिल जाता है बैटरी बैकअप, तो लेकिन मेरे टेस्टिंग में मेरे को सिर्फ 17 से लेकर 18 घंटे तक मिला है, तो इट इज़ गुड एनफ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 17 से 18 घंटा भी बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन अगर आप इसको जो है हैवी यूज़ करते हो या फिर गेमिंग मोड वगैरह ऑन करके यूज़ करते हो या फिर गाना ज़्यादा समय सुनते हो कंटिन्यूसली, ठीक है, इसको रेस्ट ना दे के, देन इसमें आपको जो है चौदह से पंद्रह घंटे तक भी जो है बैटरी बैकअप जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ इसमें है। तो बैटरी बैकअप इसका एवरेज है, ठीक ठाक है, ठीक है, एक्सीलेंट मैं नहीं बोलूँगा क्योंकि कुछ टी डब्ल्यू एस ऐसा है कि मतलब अट्ठाईस से लेकर तीस घंटा भी मतलब क्लेम करते हैं, लेकिन उनमें जो है दस घंटा या फिर बारह घंटा ही मिलता है। लेकिन इसमें जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा अठारह से बीस घंटा तक भी मिल सकता है। तो डायरेक्टली चार्जिंग के बारे में बात करेंगे तो कंपनी शायद से क्लेम करती है कि दो घंटे में ये फुल चार्ज हो जाता हो जाता है, लेकिन चार्जिंग थोड़ा सा मेरे को स्लो लगा। मेरे को एक्चुअली मेरे टेस्टिंग में साढ़े दो से लेकर तीन घंटा तक भी लगा है चार्जिंग के लिए। तो फाइनली हम गेमिंग पे आ जाते हैं। तो गेमिंग इसका मतलब देखिए ये गेमिंग टी डब्ल्यू एस नहीं है, फिर भी हमको इसमें 80 मिली सेकेंड्स का लो लेटेंसी जो है देखने को मिल जाता है और एक डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी देखने को मिल जाता है। और जैसे कि इसमें सपोर्टेड है डॉल्बी एटमोस, तो आपको फुट स्टेप्स वगैरह जो है पबजी वगैरह में फुट स्टेप्स वगैरह बहुत ही ज़्यादा क्लियर सुनाई देगा और साउंड इफेक्ट जो है अच्छा सा आपको साउंड इफेक्ट आएगा। लेकिन थोड़ा सा लेटेंसी का इशू होगा, जैसे कि ये गेमिंग टी डब्ल्यू एस तो नहीं है। अगर आप एक मतलब हैवी गेमर वगैरह हो देन आप एक अच्छा सा गेमिंग टी डब्ल्यू एस या फिर गेमिंग हेडसेट जो है बाई करो इंस्टेड ऑफ बाइंग दिस. तो डायरेक्टली हम कंक्लूजन एंड प्राइसिंग पे आ जाते हैं। तो मैं जब इसको बाई किया था मेरे को ये लगभग जो है तेरह सौ के नीचे जो है देखने को मिल गया था। तो मैंने इसको तेरह सौ में बाई किया था, लेकिन अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो इसका प्राइस जो है सत्रह सौ रुपये हो गया है। तो सत्रह सौ रुपये में भी जो है काइंड ऑफ मैं सजेस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि ये अभी भी वर्थ इट है दो महीने बाद भी इस प्राइस रेंज में। तो इसका कंपटीशन जो है बहुत ही कम कंपटीशन है, इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा आपको एक्सीलेंट फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप बाई करना चाहते हैं तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप शॉपसी से बाई करिए और इसका ब्लू कलर बाई कीजिए, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.